टमाटर की खेती में सबसे ज़्यादा समस्या आती है वो आती है फंगस की। तो आज हम मुख्यतः जो तीन प्रकार के फंगस हैं, जिसमें early blight, late blight और bacterial blight, तीनों बीमारियों के बारे में हम आज उनको पहचानने की कोशिश करेंगे और उनके बारे में चर्चा करेंगे कि कैसे हम उनका निदान कर सकते हैं। तो, तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agro Jeevan बातें किसान की। दोस्तों हम सबसे पहले बात कर लेते हैं early blight की, क्योंकि जैसे ही हम ट्रांसप्लांट करते हैं पौधे को अब नर्सरी से, तो सबसे पहले जो हमें समस्या आती है वो आती है एक तो डंपिंग आपकी, जिसको हम रेडोमिल की सहायता से यदि हम ड्रिंचिंग करते हैं रेडोमिल की, तो वो समस्या हमारी पूर्णतः समाप्त हो जाती है। दोस्तों फंगस का उपचार करने के लिए हमें सबसे पहले ये ध्यान रखना होगा कि जैसे ही हम नर्सरी से प्लांट को अपने खेत में शिफ्ट करना चाहते हैं तो उस वक्त सबसे पहले हमें पौध पर ही यानी कि नर्सरी पर ही हमें फंगीसाइड स्प्रे कर देना चाहिए, ताकि हमें जो है खर्चा थोड़ा कम हो। क्योंकि अगर हम पूरे खेत पर उसकी स्प्रे करते हैं तो हमें काफ़ी खर्च आता है। वहीं अगर हम सिर्फ अपनी नर्सरी पर ही अगर स्प्रे करते हैं तो वो खर्चा हमारा कम हो जाता है, क्योंकि जगह कम होती है, इस चक्कर में जो है हमको दवाइयाँ कम लगती हैं। तो दोस्तों हम आज इस वीडियो में जानेंगे कि जो मुख्यतः तीन प्रकार की जो समस्या हमारे टमाटर के प्लाट पर आती है, जैसे early blight, late blight और bacterial blight, तीनों बीमारियों के बारे में हम आज चर्चा करेंगे, उन, उनको पहचानने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इसका उपचार क्या किया जाए। दोस्तों ये रहा टमाटर का प्लाट और हम आज इसमें early blight की पहचान करेंगे। तो early blight के दोस्तों हमें पौधे के नीचे तरफ जो है पत्तियां होती हैं उनको ध्यान से देखना होगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये नीचे की पत्तियां जो हैं वो झुलस चुकी हैं, पीले कलर होने के बाद जो है ये जल चुकी हैं और इसमें जो है कोई भी जान नहीं बची है। तो early blight जो होती है दोस्तों वो पौधों के नीचे वाली पत्तियों से स्टार्ट होती है। तो इसकी पहचान के लिए हमें मुख्यतः जो है पौधे के नीचे तरफ देखना होगा कि ये पत्तियां जो है इस टाइप की अगर होती हैं तो आप समझ लें कि ये जो है early blight है। दूसरा जो दूसरा जो फंगस अटैक होता है दोस्तों वो होता है bacterial blight का। तो bacterial blight के लिए हम देख सकते हैं इसमें bacterial blight, ये देखिए दोस्तों, ये जो काले काले धब्बे दोस्तों ये जो काले काले धब्बे आपको दिखाई दे रहे हैं ये bacterial blight की पहचान है। ये अधिकतर दोस्तों एक महीने की जब फसल हो जाती है इसके बाद ही हमारे पौधों पर नज़र आता है। इसका जो प्रकोप है तने पर भी देखने को मिलता है। जैसे आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ।
ये जो ब्लैक डॉट दिख रहे हैं दोस्तों, ये जो है bacterial blight के ही निशान है और bacterial blight की पहचान आपको बड़े आसानी से हो जाएगी। पत्तियों पर जो है काले धब्बे यदि आपको छोटे-छोटे दिखाई देते हैं तो आप समझ लें कि ये bacterial blight है। दूसरा दोस्तों इसमें आती है late blight. Late blight की दोस्तों हमें पहचान जो करनी होती है वो पौधों के ऊपर तरफ है, यानी जो ये लास्ट जो इसमें टहनी है यहाँ पर ऊपर देखते हैं तो ऊपर जो है इस पर वो पत्तियाँ जो हैं झुलस जाती हैं। दोस्तों early blight में जैसे नीचे की पत्तियाँ ख़राब होती हैं उसी प्रकार से जो है late blight में होता क्या है कि ऊपर की जो पत्तियाँ होती हैं वो हमें झुलसी हुई नज़र आती हैं, तो आप समझ लें उसको कि वो है late blight. किसान भाइयों, आपने देखा वीडियो में कि कैसे हमने early blight, late blight और bacterial blight जो है तीनों की पहचान कर ली है। अब तीनों की पहचान करने के बाद जो है हमारे पास जो समस्या आती है वो आती है कि हम इस पर क्या दवाई स्प्रे करें। तो दोस्तों हम early blight से ही स्टार्ट करते हैं। तो early blight के लिए क्या करना होगा दोस्तों हमें कि आप सबसे पहले तो जैसे ही आप पौधे का ट्रांसप्लांट करते हैं खेत पर अपने, तो उसके बाद आठ से दस दिनों के बाद जो है आप एक सी ओ सी की ड्रिंचिंग कर दें। तो सी ओ सी की ड्रिंचिंग होने से क्या होगा कि आपको जो जड़ों से जो फंगस होते हैं वो आपके पौधे पर अटैक नहीं करेंगे, क्योंकि सारी बीमारियां फंगस की जितनी होती हैं दोस्तों वो होती हैं ज़मीन से। तो ज़मीन का शोधन करना आपको बहुत ज़रूरी है, इसलिए आप सी ओ सी की ड्रिंचिंग करें। तो early blight के लिए आपको सी ओ सी का इस्तेमाल करना होगा। आप पंद्रह दिन में कम से कम एक बार कापर आधारित जितने भी फंगिसाइड हैं उनका बारी बारी से इस्तेमाल कर लें। कापर आधारित फंगिसाइड में एक तो सी ओ सी आता है आपका और एक कोसाइड के नाम से आता है। दोस्तों early blight की रोकथाम के लिए आपको प्रिवेंटिव में ही काम करना होगा। तो उसके लिए आप जो है जो भी फंगिसाइड है वो ऐसे फंगिसाइड डालें जो कि सिस्टमेटिक हों, जो आपको लंबे समय तक फंगस से सुरक्षा प्रदान करें। और एक कॉन्टैक्ट फंगिसाइड लेना होगा जो आई हुई बीमारी को रोक सकें। तो दोस्तों मैं आपको कुछ फंगिसाइड के नाम बताता हूँ जिसका आप बारी बारी से इस्तेमाल कर सकते हैं early blight के लिए। उसमें से एक तो सी ओ सी हो गया आपका, और एक हो गया कोसाइड, एक हो गया कस्टोडिया और एक हो गया इक्वेशन प्रो। इन फंगिसाइडों का आप बारी बारी से इस्तेमाल यदि करते हैं तो आपके खेत में जो है early blight और late blight की समस्या भी आपके खेत में नहीं आएगी। यदि आप इन तीनों फंगिसाइड का बारी बारी से इस्तेमाल करते हैं तो आपके खेत में early blight आने के चांस कम होंगे। और इसके बाद फिर हम बात करते हैं bacterial blight की। तो bacterial blight में दोस्तों जैसे early blight के लिए आप सी ओ सी का इस्तेमाल करते हैं या कस्टोडिया का इस्तेमाल करते हैं तो आप क्या करें कि उसके साथ में स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का इस्तेमाल करें और आप जो बैक्टीरिया नाशक है उसका बदल बदल कर उनका भी इस्तेमाल करें। जैसे इसके बाद दोस्तों हम आ जाते हैं Late blight की। Late blight के लिए आप जो है नेटिवो का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर दूसरे जो है कस्टोडिया है, कस्टोडिया में भी टोबिकोनाजोल होता है, तो आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो late blight में दोस्तों आप जो है कस्टोडिया का इस्तेमाल कर सकते हैं, नेटिवो का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दोनों ही दवाइयाँ जो है बहुत कारगर है इस मामले में। आप इक्वेशन प्रो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप कोई भी फंगिसाइड का बार बार इस्तेमाल ना करें, आप बदल बदल कर ही आप फंगिसाइड का इस्तेमाल करें। तो दोस्तों आप जब भी किसी भी फंगिसाइड का इस्तेमाल करें तो साथ में कोशिश करेंगे आप कि उसमें बैक्टीरिया नाशक का भी इस्तेमाल करें, ताकि आपका जो bacterial blight है वो भी साथ में कंट्रोल हो जाए। नहीं तो आपको अलग से फिर bacterial blight के लिए आपको स्प्रे करवाने होंगे। तो वीडियो में देखा किसान भाइयों आपने कि कैसे हमने टमाटर की फसल में जो फंगस आते हैं उनकी पहचान की और साथ में उसके उपचार के बारे में भी चर्चा की। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल घंटी को दबाएं, ताकि खेती संबंधी अगर कोई नए वीडियो हम डालते हैं चैनल पर तो आपको आसानी से मिल सके। तो दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय किसान।